हेलो एवरीवन, नमस्ते। मैं हूं आपकी होस्ट Rasili Rasoi की होस्ट। आज पहली बार मैं आपके सामने हूं और आप सब लोगों को मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। और जितने भी लोग हैं वो अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें। मैं ईश्वर से यही कामना करती हूँ कि आप लोगों को सारी खुशियाँ मिले, भगवान आपको सारी खुशियाँ दे। आप रहेंगे तो मैं हूँ, अदरवाइज़ मेरा कोई अस्तित्व नहीं है। तो चलिए, आज पहली बार जब मैं आपके सामने आई हूँ तो मैं थोड़ी बातें कर लूँ आपसे। सोचो, आ, मेरे मुझे इस YouTube पे आए हुए सिर्फ वन मंथ हुआ है। आज मेरे चैनल को एक महीना पूरा हो गया है और उसमें मुझे सेवन हंड्रेड व्यूज़ मिले हैं और थर्टी प्लस सब्सक्राइबर हैं। तो मैं चाहूँगी, मैं ये मेरा ये मन है कि आप लोग मुझसे जुड़िए, आप मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे चैनल को और सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं यही चाहूँगी कि आप ऐसे ही इसी तरीके से आगे मुझे बढ़ाते रहिए। मैं आपके लिए जितनी भी रेसिपीज़ लेके आती हूँ वो बिल्कुल सिंपल और इजी होती हैं, जो लो इंग्रेडिएंट से बनी होती हैं और जैसे मैं घर में बनाती हूँ एग्जैक्टली मैं वैसा ही आप लोगों को शो करती हूँ। मेरी रेसिपीज़ में कोई भी उल्टी सीधा तामझाम इंग्रेडिएंट्स, मसाले ये सब नहीं होते हैं। तो please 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 आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मुझे आगे बढ़ने में मदद कीजिए। मैं भी कुछ करना चाहती हूँ because I am a house wife. मैं चाहती हूँ कि कुछ करूँ मैं इस दुनिया में, इसलिए बस मैं आपके साथ जुड़ना चाहती हूँ। आप भी मेरे साथ जुड़िए। I am sure कि आपको मैं हमेशा अच्छी से अच्छी डेफिनेटली इजी रेसिपी ला के दूँगी। तो चलिए, आज मैं इसी प्रकार से एक रेसिपी और लेके आई हूँ। जैसे कि हम भंडारे में आलू की सब्जी, कद्दू की सब्जी, पूरी ये सब खाते हैं, तो मैं घर में ही आपके लिए bhandare wali kaddu ki sabji और पूरी लेके आई हूँ। मैंने पूरी बनाई है, वो बहुत ही अलग सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाई है। सब्जी बनाई है भंडारे के, उसमें कोई मसाला नहीं है, कोई ज़्यादा तेल ताल गरम मसाला और अगड़म शगड़म नहीं है जिससे हमारे पेट को जलन हो। चलिए हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
क्या बात है, ये थाली जो आज मैंने बनाई है ये मेरे सारे दोस्तों के लिए, सारी फ्रेंड्स के लिए जिन्होंने मुझे इतना प्यार दिया और जो मुझे आगे बढ़ाने की कोशिश में मेरे साथ हैं। तो देखिए ये टेस्टी टेस्टी kaddu ki sabji और ये चटपटी सी करारी करारी कुरकुरी पूरियाँ, जिसमें मैं एक छोटा सा बाइट लूँगी। और ये सब मेरी तरफ से मेरे सभी फ्रेंड्स के लिए। चलिए आप इसे खाइए।
तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। देखिए, पहले मैंने ये kaddu Ki Sabji बनाने का सामान लिया है। इसमें मैंने कद्दू लिया है जिसका छिलका मैंने नहीं उतारा है और मैंने इसे ऐसे ही कट करके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। ये देखिए इसके इतने इतने से पीसेस। आज तो खुश होने के अलावा मेरे पास कुछ नहीं है। फटाफट जल्दी जल्दी मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, मैंने नींबू लिया है, टमाटर लिए हैं, चीनी ली है, मेथी दाना लिया है, नमक लिया है, हल्दी ली है और लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इसके अलावा मैं इसमें कुछ नहीं डालूंगी क्योंकि भंडारे में भगवान जी को भोग लगता है, इसलिए उसमें लहसुन प्याज का यूज़ नहीं होता। चलिए, एक कढ़ाई ली है मैंने, उसमें वही एज़ यूजुअल अपना सरसों का तेल उसमें ऐड किया है। अब मैं इसे गर्म होने के बाद इसमें मेथी दाना डालूंगी। मैंने आधा ही मेथी दाना डाला है जिससे मेरे तड़के की खुशबू आए। ये देखिए, मेरा दाना मेथी अच्छे से पक चुका है। अब मैं इसमें टमाटर ये सॉरी कद्दू ऐड कर दूंगी। देखिए, मैंने इस प्रकार से सारे कद्दू इसमें ऐड कर दिए हैं और ये देखिए मेरे सारे कद्दू इसमें ऐड हो गए और साथ में मैं इसमें टमाटर भी ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो पहले टमाटर की ग्रेवी बनाएं और फिर कद्दू ऐड करें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं सब चीज़ें एक साथ पका लूँगी तो इसमें भी कोई फ़र्क नहीं आएगा टेस्ट में। हलवाई जो होते हैं वो दोनों तरीके से बनाते हैं। तो चलिए देखिए, मैंने सब चीज़ें ऐड कर ली। उसमें हल्दी नमक मैंने स्टार्टिंग में ऐड किया है। हल्दी और नमक ही इसमें ऐड करना है सबसे पहले। अब मैं इसे ऐसे ही पकने दूंगी। इसको मैंने थोड़ी देर के लिए ढक दिया है। तो चलिए हम पूड़ी का आटा लगा लेते हैं। मैंने पूड़ी के आटे के लिए दो कटोरी आटा लिया है और एक क्रश की हुई अजवाइन ली है जो इसमें मैंने ऐड कर ली, और मैंने मेथी, जो कसूरी मेथी सूखी हुई होती है, वो ले ली है। इसे भी क्रश करके डाल सकते हो या वह मैंने ऐसे ही से साबुत ही डाला है। ये देखिए मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, मैं इसमें दो चम्मच मलाई ऐड करूँगी। जिस जगह पे मैं घी या तेल यूज़ करती हूँ उस जगह मैं इसमें मलाई हमेशा डालती हूँ। इससे एक अलग ही फ्लेवर, अलग ही क्रिस्पनेस होती है पूरियों में। चलिए मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी इस तरीके से जैसे हम आटा लगाते हैं। अब मैं इसमें आटा लगाने के लिए पानी का यूज़ करूँगी। सॉरी, मैंने इसमें बीच में नमक भी ऐड किया था जो इसमें आपको दिखाई नहीं दिया है। तो चलिए मैंने इसको पानी के द्वारा आटा लगा लिया। ये देखिए मेरा आटा अच्छे से लगकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे थोड़ी देर रेस्ट करने दूंगी। उससे पहले मैं kaddu Ki Sabji की ओर चलती हूँ। ये देखिए मैंने इसे रेस्ट करने के लिए रख दिया है। अब मैं kaddu Ki Sabji की ओर चलती हूँ। तो देखिए मेरी kaddu Ki Sabji हल्की फुल्की पक चुकी है।
लेकिन अभी भी ये मोटी मोटी है, तो इसे और पकाना है मुझे, थोड़ा और अच्छे से पकाना है। ये देखिए अभी हमारी सब्जी सिर्फ पकी पकी है, अच्छे से मैश नहीं हुई है। देखिए मैं लगातार इसे ऐसे ही पकाती चलाती रहूँगी, बीच बीच में चेक करती रहूँगी। और इस बार थोड़ी थोड़ी हमारी सब्जी पक गई है, मैश होने जा रही है धीरे धीरे। इस स्टेज पे मैं इसके अंदर अपने सारे धीरे धीरे मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। ये देखिए मैंने थोड़ा लाल मिर्च ज़्यादा लिया है क्योंकि ये सब्जी खट्टी मीठी चटपटी होती है, तो इसमें तीनों चीज़ें मतलब तीनों का फ्लेवर आने के लिए मैंने इसमें तीखापन भी ज़्यादा दिया है। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी, सॉरी अभी मैं इसे पहले चला लूँगी, ढककर मैंने इसे पका लिया है। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से चला लिया है। और अब मैं इसमें Garam Masala ऐड करूँगी, सिर्फ आधा स्पून। और मैं इसमें इसका सीक्रेट, जो इसका सबसे टैंगी फ्लेवर जो इसको देगा, वो है शुगर। आप चाहें तो इसमें जैगरी भी ऐड कर सकते हैं, इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होगा। तो चलिए हम पूरियों की आटे की तरफ चलते हैं। हमारे आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हमने कढ़ाई रख ली है, उसमें हम लोग ऑयल ऐड करेंगे। ये देखिए मैंने ऑयल लिया है। मैं फ्राई करने के लिए कैनोला ऑयल या फिर राइस ब्रान ऑयल का यूज़ करती हूँ। ये देखिए मैंने पूड़ी के लिए पेड़ियाँ तोड़ ली हैं इस प्रकार से। अब मैं इन्हें गोल कर लूँगी, पेड़ियाँ बना लूँगी इनकी, और मैं इन्हें बेल लूँगी। छोटी छोटी पेड़ियों को मैं घी लगा के, तेल लगा के, देखो मैंने तेल लगाया है सरफेस पे भी, और मैंने इसे बेलन की हेल्प से बेल लिया है। तो चलिए हमारा घी या सॉरी तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब मैंने इस प्रकार से पूरियों को बेला है और अब मैं इन्हें तेल में ऐड करूंगी, फ्राई करूंगी। ये देखिए मैंने इसे तेल में ऐड कर लिया है। अब मैं इस प्रकार से इसे हल्का हल्का दबाऊंगी और हमारी पूरी फ्राई हो गई है। इस प्रकार मैंने दूसरी पूरी भी इसमें ऐड कर ली है। इसे भी मैं हल्का हल्का दबा लूँगी, क्योंकि ये स्टार्टिंग की पूरी है तो इसमें तेल का थोड़ा गर्म और ठंडे का फ़र्क हो जाता है, इसलिए ये थोड़ा इसे दबाना पड़ता है। थोड़ी देर बाद जब तेल गर्म होने लग जाएगा तो इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए मेरी दूसरी पूरी भी अच्छे से फूल जाएगी।
इस प्रकार से इसे दबा के मैंने फुला लिया है और इस तरीके से मैं अपनी सारी पूरियां बना लूँगी। तो चलिए अब हम kaddu Ki Sabji की ओर चलते हैं। तो हमारी सब्जी भी बनकर तैयार हो गई है। अब देखिए मैंने इसमें सारी चीज़ें डाल दी, सारे मसाले डाल दिए। आपने देखा ना, मैंने कोई भी मसाला ऐसा नहीं यूज़ किया जिससे हमारे हमारे पेट को, हमारे शरीर को ऐसी कोई तकलीफ़ हो इसे खाने के बाद। तो चलिए मैं इसे ऐसे चमचे की सहायता से अच्छे से दबा लूँगी। चाहे तो आप इसे थोड़ी देर और पका लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है। अब मैं इसमें एक नींबू का रस ऐड करूँगी। इससे मेरी सब्जी तीखी भी होगी, मीठी भी हो गई और अब खट्टी भी हो गई। आप इसमें चाहें तो अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकती हैं, आप इसमें किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन मैं वो सब यूज़ नहीं करती हूँ। तो चलिए देखिए मेरी पूरी सब्जी बिल्कुल बनकर रेडी है। आप खाइए, बनाइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। Thank you.